एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें लीफ विलेज के मेन एक हेडक्वार्टर्स का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर रेफरेंस रूम में मिराई आती है और वो अपने डैड के मौत का लेटर पढ़ती है। उसमें लिखा गया है कि हिडान नाम के किसी शख्स ने उसके डैड को मारा है और उसने आजुमा का ब्लड लिया, जिसके कारण वो इमॉर्टल बन गया और आजुमा को अपना पपेट बनाकर मार दिया। मिराई वापस से अपने होश में आती है। फिर र्यूकी उन्हें एक कटोरी में पानी देता है। वो कहता है कि जब तक मैं तुम्हें नहीं कहूँ तुम इसे नहीं पियोगे। अगर तुम इस पानी को पी लोगे तो तुम तुम्हारे परिवार वालों को जल्दी देख पाओगे। ओके ठीक है, अभी ये पानी तुम पी लो। इस पर मिराई कहती है अगर मेरे डैड ने मुझे नहीं पहचाना तो? फिर रिक्यू कहता है मैं कह दूंगा क्योंकि मैंने तुम्हारे डैड को पास्ट में देखा है, मैं उनसे पास्ट में जाकर बात कर सकता हूँ, मेरे पास वो एबिलिटी है। पर वो मेरा असली नाम नहीं जानते, उन्हें सिर्फ मेरा एक ही नाम पता है जो कि है मिराई ताकू। हाँ मुझे पता है, मिराई ताकू। एक बार अजुमा ने ये बात मुझसे कही थी कि उसके बेटी का नाम मिराई ताकू है। तुम्हारा झूठ पकड़ा गया रियुकी, मैंने मेरे डैड से एक बार भी बात नहीं की थी। और मिराई ताकू नाम तो होता ही नहीं है, ये मैंने मेरे मन से बनाया था। मतलब तुम धोखेबाज हो, तुम यहाँ पर कुछ और कारण के लिए आए हो, बताओ। तुम किस बारे में बात कर रही हो, मुझे नहीं पता। मिराई कहती है कि लड़कियों ये लो, ये आदमी झूठा है, ये धोखेबाज है। जिस पर र्यूकी कहता है नहीं लड़कियों तुम इसे इग्नोर करो, ये झूठ बोल रही है। अब जब र्यूकी की चोरी पकड़ी जाती है तो वो तात्सुमी को पकड़ता है और कहता है अगर तुम में से कोई आगे आया तो मैं इसे मार दूंगा। उसके बाद हम देखते हैं कि जो र्यूकी होता है वो एक नाइफ लेकर तात्सुमी के मुंह को लगाता है और उसका खून निकालकर उस नाइफ को अपने मुंह के पास लाकर उसके खून का टेस्ट लेता है। और जैसे वो उसका टेस्ट लेता है तो तात्सुमी उसके कंट्रोल में आ जाती है और वो उसकी पपेट बन जाती है। और तात्सुमी को र्यूकी कहता है मार दो मिराई को। उसके बाद हम देखते हैं कि तात्सुमी आगे बढ़ती है और कहती है कि मिराई को मारो, मिराई को मारो। मिराई कहती है कि रुक जाओ तात्सुमी, पर तात्सुमी उसके कंट्रोल में नहीं होती क्योंकि उसे र्यूकी कंट्रोल कर रहा होता है। और वो कहता है कि ये देखो पपेट, मैंने उसे कंट्रोल कर रखा है, अब तुम मुझे कुछ नहीं कर सकती। फिर हम देखते हैं कि दरवाज़ा खुलता है और उनमें से कुछ लोग आते हैं। तो एक कहता है
लॉर्ड र्यूकी, बाहर एक सफेद बालों वाला आदमी आया है और उसके साथ एक तगड़ा आदमी है और वो बहुत खतरनाक है।
क्या बकवास कर रहे हो तुम लोग। इसके बाद हम देखते हैं कि ककाशी एक आदमी को आगे फेंकता है और दूसरा आदमी भी वहाँ पर जाकर लगता है। उसके बाद मीरा कहती है कि वाह गाय सेंसे और ककाशी सेंसे आप आ गए मुझे बचाने। गाय सेंसे कहते हैं हाँ मैं स्ट्रॉन्ग और खतरनाक हूँ और ककाशी भी।
फिर काकाशी कहता है हाँ पता है। गाय सेंसे कहते हैं वाह काकाशी अपन दोनों भी खतरनाक है। उसके बाद हम देखते हैं कि काकाशी रियुकी के हाथ पर कुनई मारता है तो रियुकी कहता है उसके बाद हम देखते हैं कि काकाशी कहते हैं चल निकल यहाँ से।
ये क्या कर डाला?
और जब रियुकी के हाथ में कुनाई लगती है तो तात्सुमी भी ठीक हो जाती है और वो नीचे गिर कर बेहोश पड़ जाती है। उसके बाद रियुकी कहता है कि ये क्या हो गया, अब मैं क्या करूँगा, मुझे हाथ धोते नहीं आएगा। उसके बाद हम देखते हैं कि मिराई कहती है अब तुम गए मेरे हाथ से। वो अपने चाकरा ब्लेड्स निकालते हैं, पर तभी रियुकी उसके हाथ पर एक वेस फेंकता है जिसमें पानी होता है, पर वो जब नीचे गिरता है तो उसमें से धुआं निकलता है। धुआं हटने के बाद मिराई देखती है तो वहाँ पर रियुकी नहीं होता। काकाशी कहता है वो वहाँ पर गया है, जा उसे पकड़ लो। फिर हम देखते हैं कि मिराई एक रूम में जाती है जो रूम बहुत अलग होती है। फिर रियुकी का आवाज़ आता है और वो कहता है ये बहुत खतरनाक रूम है, इसमें तुम मर जाओगी और मैं इमॉर्टल हो जाऊंगा। फिर मिराई उसकी नहीं सुनती, मिराई आगे जाती है और उसका आवाज़ मिराई को आते ही रहता है। वो रियुकी कहता है मैं अजुमा की बेटी को मारकर हिडान जैसा ही बनूंगा और यहाँ पर उसकी मृत्यु होगी और उसके खून से मैं इमॉर्टल हो जाऊंगा और मैं बहुत खतरनाक हो जाऊंगा। ये मिराई सुनती रहती है और कहती है ये पागल क्या बक रहा है। फिर हम देखते हैं कि मिराई आगे बढ़ती है तो तब हम देखते हैं कि जब वो आगे बढ़ती है तो पीछे से रियुकी आता है और कहता है अब तुम गई, और वो अपने हथियार से मिराई के पेट में मारता है जिसके कारण मिराई के पेट से खून निकलता है। तो रियुकी कहता है बस मेरा काम हो गया, और वो उस खून से जब उस खून को टेस्ट करता है तो मिराई उसके कंट्रोल में आ जाती है और मिराई के मुंह से खून निकलकर वो देखता है कि अब वो इमॉर्टल हो जाएगा। वाह मैंने कर दिखाया, अब मैं इमॉर्टल हो रहा हूँ, मुझे पावर फील हो रही है। पर वो मिराई जहाँ पर वो मरी होती है वो गायब होती है। रियुकी ये देखकर कहता है कि ये हो क्या रहा है, तो मिराई कहती है ये एक गेंजुत्सु था बेवकूफ़, और इस गेंजुत्सु में तुम पूरी तरह से फंस चुके हो, तुम्हें क्या लगा मैं मर गई। तो गाय सेंसे और काकाशी भी वहाँ पर आते हैं तो गाय सेंसे कहते हैं काकाशी तुम्हें नहीं लगता कि वो, ऐसा कहने के बाद रियुकी देखता है और कहता है क्या गेंजुत्सु क्या होता है ये, मुझे नहीं पता। तो फिर मिराई कहती है देखो तुमने इसको मेरे ब्लड समझ के टेस्ट किया था, ये सिर्फ हॉट स्प्रिंग का गर्म पानी है। तो रियुकी कहता है जाने दो, तुम कुछ भी कह रही हो, मुझे पता है मैं इमॉर्टल हूँ और तुम मुझे फूल बना रही हो, मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ, तुम हो। मिराई सारुतोबी। मिराई के चाकरा ब्लेड्स में चाकरा आ जाता है। गाय सेंसे कहते हैं काकाशी इसको तो चाकरा ब्लेड्स यूज करना आ गया। फिर जब वो मिराई को पीछे से देखते हैं तो उन्हें ऐसा लगता है कि वो अजुमा सारुटोबी ही है। तो मिराई बहुत तेज़ी से आगे बढ़ती है और रियुकी को बहुत ज़ोर से मारती है। उससे रियोगी बहुत दूर जाकर गिरता है। काकाशी कहता है कि वाह इसने चाकरा ब्लेड्स का क्या खूब इस्तेमाल किया। अगले सीन में हम देखते हैं कि सभी लड़कियों को बचाया जाता है और जो रियोगी होता है उसको पकड़ा जाता है। फिर भी वो कहता है मैं अमर हूँ, मैं अमर हूँ, मैं पावरफुल हूँ। फिर हम देखते हैं कि जो तात्सुमी होती है उसको होश आता है। मिराई कहती है कि अब तुम ठीक हो।
सो तात्सुमी कहती है कि ये क्या सब झूठ था? तो मिराई कहती है हाँ ये सब झूठ था, पर कोई बात नहीं, अब तुम ठीक हो। अब इन सबको देखकर काकाशी सेंसे और गाय सेंसे उन्हें देख रहे होते हैं। गाय सेंसे कहते हैं केस क्लोज हो गया। काकाशी कहते हैं अगर ऐसी कोई मशीन होती या ऐसी कोई गुफा होती जहाँ पर तुम तुम्हारा पैर ठीक हो पाए तो मैं यहाँ पर ज़रूर तुम्हें लेके जाता किसी भी हालत में। तो गाय सेंसे कहते हैं मुझे पता है काकाशी, कोई बात नहीं, जो हुआ उसे भूल जाओ और जो सच में मैटर करता है वो है तुम हमेशा मेरे साइड होते हो, चाहे कुछ भी हो जाए। तो काकाशी कहते हैं हाँ वो तो है। और गाय सेंसे कहते हैं कि कोई भी हो जाए विलेज में भी तुम मेरे साथ रहते हो और मुझे तुम्हारे साथ रहने में मज़ा भी आता है काकाशी। तो काकाशी कहते हैं हाँ वो भी है, कोई बात नहीं। फिर हम देखते हैं कि वो एक रास्ते पे आते हैं जहाँ पर तात्सुमी का घर होता है और वो कहती है कि बाय बाय थैंक यू. फिर काकाशी कहते हैं हाँ थैंक यू बेटी, अभी ध्यान से घर पे जाओ। द नेक्स्ट थिंग हम देखते हैं कि काकाशी और बाकी सब विलेज में जाने लगते हैं। तो काकाशी कहते हैं कि हमारा एक ही गोल था, जो मिसिंग गर्ल्स थी उनको ढूंढ के लाना। हाँ, और उसी के लिए हमने चोजी, टेंटेन और कीबा को टूरिस्ट बनने का काम दिया था।
क्या मतलब ये जो सब हुआ वो सब झूठ था?
काकाशी सेंसे कहते हैं कि किसी को इस मिशन में बहुत मज़ा आया। मीरा कहती है कि ये चीज़ तुम्हें मुझे पहले बतानी चाहिए थी, पर काकाशी सेंसे कहते हैं हम तुम्हारा काम सिर्फ हमें गार्ड करना था और हमारा काम इन्वेस्टिगेट करना, और अगर मैंने ये बात तुम्हें पहले बता दी होती तो तुम उस मेन विलन को ढूंढने के लिए इतनी उतावली नहीं होती, समझी मिराई। आखिर में हम देखते हैं कि वो हिडन लीफ विलेज के गेट के पास आते हैं। जब वो गेट के पास आते हैं तो गाय सेंसे कहते हैं मिराई तुमने इस मिशन में बहुत अच्छा काम किया है और मुझे लगता है अगर तुम इस मिशन की रिपोर्ट खुद अपने हाथ से लिखोगी तो ये बहुत अच्छा होगा, क्योंकि तुम्हें इस मिशन का बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हो गया है। देन वहाँ से Boruto भागते हुए आता है और कहता है कि मिराई मिराई मुझे पता है तुम्हारा मिशन हो गया, तो कैसा था तुम्हारा मिशन? तो मिराई कहती है हाँ रुको मैं बताती हूँ। तो फिर Boruto कहता है मुझे पता है कि तुम कोई इंपॉर्टेंट मिशन नहीं होगा, तुम कह रही थी कि बहुत इंपॉर्टेंट मिशन है, पर ये शायद रिलैक्सिंग वैकेशन था। फिर मिराई कहती है हमने हिडान के सक्सेसर को भी हरा दिया और उसके बाद जो मिसिंग गर्ल्स का केस था ना वो भी हमने सॉल्व कराया Boruto. तो फिर Boruto कहते हैं वाह सीरियसली। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि मीरा जब घर पे आती है तो शिकामारू के साथ एक शोगी की मैच खेलती है। शोगी एक चाइनीज़ चेस होता है। तो शिकामारू कहता है बेटा ये जो सिल्वर जनरल है ना ये साइड से मूव नहीं कर सकता, इसलिए संभाल के खेलना। देन उसमें मीरा कहती है ठीक है मैं समझ गई, और वो ये भी कहती है कि मुझे समझ गया है कि आंसर क्या है। और फिर वो एक चाल चलती है और कहती है कि हम शिनोबी है और मुझे लगता है कि मुझे अपने कंधों पर थोड़ा भार लेना चाहिए और शिनोबी को प्रोटेक्ट करना चाहिए। फिर वो लॉर्ड सारुतोबी जो कि थर्ड होकागे थे उनके स्टोन फेस के ऊपर खड़ी होती है और अपनी चाकरा ब्लेड्स को निकालती है जिसमें वो अपनी आंखें देखती है और फिर वो कुछ चंद शब्द अपने मुंह से कहती है कुरनाई सारुतोबी और अजुमा सारुतोबी की बेटी, मैं हूँ द मिराई सारुतोबी। मुझे एक बात बताओ, ये Boruto नेक्स्ट जनरेशन है या मेरा नेक्स्ट जनरेशन है? कुछ भी दिखाते हैं यार।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
इसी के साथ आज का एपिसोड यही ख़त्म होता है।
नहीं।